Hello friends, welcome to Himanshi's world.
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस आलू मटर की सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, वैसे तो आपने आलू मटर बहुत बार बना के खाया होगा, आज मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल से बनाना बताऊंगी। इस तरीके से आप एक बार अगर बना के खा लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बिल्कुल ढाबा स्टाइल बनती है ये सब्ज़ी। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी के साथ साथ आज मैं आपके लिए गिव अवे भी लेके आई हूँ। पूरा जनवरी का महीना यानी 30 जनवरी तक मैं गिव अवे कर रही हूँ। हर वीक मैं दो गिफ्ट्स दूंगी। तो आज मैं आपके लिए स्टेनलेस स्टील का ये नमकीन मेकर लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। इससे आप बहुत सारे तरीके की नमकीन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये गिफ्ट चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा, कम से कम दस लोगों को इस वीडियो को शेयर करना होगा और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना होगा। इंस्टाग्राम पर ही मैं विनर्स को अनाउंस करूंगी। तो एक वीक में मैं दो विनर्स को अनाउंस करूंगी। ज़रूर से ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब तेल। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम डाल देंगे दो बड़े साइज़ के प्याज इस तरीके से बारीक बारीक लच्छों में कटे हुए। इसको हम हल्का सा फ्राई करेंगे। तो ये जो प्याज है इसको हमको ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करना है। साथ में मैं इसके दो हरी मिर्च भी डाल रही हूँ और इसको भी मैंने ऐसे बड़े बड़े काट लिया है बस। तो ये जो प्याज और हरी मिर्ची है इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ, देखिए एक इंच का अदरक का टुकड़ा और सात से आठ लहसुन की कलियाँ मैं इस तरीके से साबुत ही डाल रही हूँ और इनको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे साथ में मिक्स करके। तो जो मसाले हैं वो हम बाद में डालेंगे इसके अंदर और, और ये जो है हम प्याज और अदरक लहसुन को भून लेंगे। तो ये देखिए थोड़े से ये भून गए हैं, कलर इसका डार्क हो गया है। इसके बाद हम इसके अंदर चार बड़े साइज़ के टमाटर डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे और साथ में इसमें नमक भी डाल देंगे। थोड़ा सा टमाटर डालते ही नमक डालना ज़रूरी है ताकि वो गल जाए अच्छे से। तो फ्रेंड्स, इसको भी हाई फ्लेम पे हम पका लेंगे टमाटर को जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाता। वैसे तो आप चाहें तो फ्रेंड्स ये सब मसाले पीस के भी आप ग्रेवी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे बनाएंगे तो इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। बिलीव मी, इस तरीके से सेकने के बाद जब आप पीसेंगे ना इसको तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने टमाटर को अच्छे से सेक लिया है, टमाटर भी अच्छे से गल गया है। अब इसको गैस को हम बंद कर देंगे और इसको हम कटोरी में निकाल लेंगे। हल्का सा मैंने इसको ठंडा कर लिया है और उसके बाद हम इसको मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। तो इसमें मैंने पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है और आप देख सकते हैं, देखिए इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट मैंने बना लिया है। तो इसमें से खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस ग्रेवी का बेस हमारा बनके तैयार हो गया है। इससे जब हम सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है।
तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं सब्ज़ी बनाना। यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है फिर से गैस पे। इसमें हम एक बड़ा चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तो फ्रेंड्स, तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, इसके अंदर हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब ज़ीरा। और ज़ीरे के बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ टाटा संपन्न की लाल मिर्च पाउडर। तो ये जो लाल मिर्च पाउडर है, ये आंध्र प्रदेश के गुंटूर से आता है, जो कि मिर्ची के लिए मशहूर है। और ये मिर्च पाउडर है जो साबुत मिर्ची से बनता है, तो इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो ये मैंने डाल दिया है एक चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर इसके अंदर। और इसके बाद फटाफट से हम ये ग्रेवी इसके अंदर डाल देंगे। तो ये जो मिर्ची है, इससे जो इसका टेस्ट है और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर ग्रेवी के ऊपर अच्छी सी तरी आ गई है, जो कि बहुत ही टेस्टी लग रही है। तो ये जो ग्रेवी है, इसको हम मिक्स कर देंगे हल्का सा और इसके अंदर मैं पानी डाल दूँगी थोड़ा सा वन फोर्थ कप के करीब और इसको मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम डालते हैं मटर। मैंने यहाँ पे कम से कम पाव भर मटर का यूज़ किया है। इस तरीके से हम डाल देंगे धो के साफ़ करके इसके अंदर और साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें आलू और यहाँ पे मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू हैं जो इसको डाल दिया है। और इसमें अभी तक हमने नमक नहीं डाला था तो इसके अंदर स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे और इसके अंदर मैं आधा ग्लास के करीब पानी और डालूँगी। फ्रेंड्स, इसके अंदर मैंने हल्दी और धनिए का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है सब्जी में। बाद में मैं इसमें गरम मसाला डालूँगी, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। और अब इसको बिल्कुल धीमी आंच करके 15 से 20 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे पकने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अभी 15 मिनट हुए हैं तो मैं इसको एक बार घुमा देती हूँ और फिर से ढक के मैं पकाऊंगी इसको पाँच मिनट के लिए और। और ये देखिए फ्रेंड्स, 20 मिनट हो गए हैं, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस हमारी ये सब्ज़ी लग रही है। इसका कलर फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है, चेक कर लेते हैं। देखिए आलू भी बिल्कुल अच्छे तरीके से गल गए हैं और मटर भी अच्छे तरीके से गल गया है। तो ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनके तैयार है। अभी इसके अंदर मैं बस एक छोटा चम्मच के करीब कसूरी मेथी इस तरीके से क्रश करके हाथ से डाल दूँगी और आधा छोटा चम्मच के करीब गरम मसाला इसके अंदर डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, ये हमारी ढाबा स्टाइल की बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस आलू मटर की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी तरी है इसके ऊपर। तो मैं दो मिनट के लिए और इसको ढक के पकाऊंगी। बहुत ही टेस्टी खुशबू आ रही है। तो इसका कलर भी बहुत ही लाजवाब लग रहा है। आप इसको तंदूरी रोटी, रुमाली रोटी या फिर नॉर्मल तवा रोटी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी है, बहुत ही डिलीशियस सब्जी है। और फ्रेंड्स, अगर आप एक बार इस तरीके से बना के खा लेंगे तो आपको बार बार इसी तरीके से बना के खाने का मन करेगा। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। इसके अलावा फ्रेंड्स, चैनल पे अभी जो गिव अवे चल रहा है उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। गिव अवे के रूल्स और इंस्टाग्राम का मेरा लिंक मैंने फर्स्ट कमेंट में दे रखा है, वहाँ पे जाके आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा।
तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स, ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.